नमस्कार, हम कर रहे हैं उच्च माध्यमिक परीक्षा 2022 के लिए मॉडल प्रश्न पत्र और आज के इस वीडियो में हम पिछले जो मॉडल प्रश्न पत्र था उसका हल करेंगे। कक्षा 12 के लिए ये है हिंदी अनिवार्य का मॉडल प्रश्न पत्र परीक्षा 2022 के लिए। तो देखते हैं पहला जो प्रश्न था हमारा, पहला प्रश्न है कि पर्सनल शब्द का हिंदी अर्थ है। बोर्ड परीक्षा में कक्षा 12 के लिए कार्यालय शब्दावली। तो पहला प्रश्न है हमारा, पर्सनल शब्द का हिंदी अर्थ है। इस पर्सनल शब्द का हिंदी अर्थ क्या है? कार्मिक या फिर लोग, ऑप्शन स पत्र पत्रिकाएं, ऑप्शन द लिखित कार्य। तो इसका उत्तर है कार्मिक, है ना, पर्सनल को कार्मिक कहते हैं। चलिए दूसरा प्रश्न है, एक्सपेंडिचर शब्द का हिंदी अर्थ है। ऑप्शन अ व्यय, ऑप्शन ब मुनाफा, ऑप्शन स कमाना, ऑप्शन द संस्करण। तो इसका उत्तर है ऑप्शन अ व्यय, एक्सपेंडिचर यानी व्यय। तीसरा प्रश्न, तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए, उपर्युक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है? आपको बताना है कि इसमें अलंकार कौन सा है। हमारे पास ऑप्शन है अ उपमा अलंकार, ऑप्शन ब यमक अलंकार, ऑप्शन स अनुप्रास अलंकार और ऑप्शन द रूपक अलंकार। तो इसका उत्तर है ऑप्शन स अनुप्रास अलंकार। जहां पर शब्द में वर्ण की आवृत्ति बार बार होती है, वर्ण की आवृत्ति होती है, वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है। इसमें त वर्ण की आवृत्ति हो रही है, प्रत्येक शब्द में त वर्ण शब्द के शुरुआत में आया है और इसीलिए ये अनुप्रास अलंकार है। अगला प्रश्न है चौथा, अंबर पनघट में डुबो रही ताराघट उषा नागरी, उपर्युक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है? ऑप्शन अ उपमा अलंकार, ऑप्शन ब रूपक अलंकार, ऑप्शन स उत्प्रेक्षा अलंकार, ऑप्शन द यमक अलंकार। तो इसमें रूपक अलंकार है। जब उपमेय और उपमान में तुलना करके अभेद साबित किया जाता है वहां पर रूपक अलंकार होता है। इस अलंकारों वाले टॉपिक को हम अगले जो अलंकारों वाला हमारा पूरा वीडियो होगा उसमें हम क्लियर करेंगे। अगला आपका प्रश्न है पांचवा, उसने कहा दस बज गए हैं, उपर्युक्त वाक्य में कौन सी शब्द शक्ति है? शब्द शक्ति से दो नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इस वाक्य में बताना है कि शब्द शक्ति कौन सी है। तीन शब्द शक्तियां होती हैं, लक्षणा, अभिधा और व्यंजना। तो इसमें ऑप्शन अ लक्षणा शब्द शक्ति, ऑप्शन ब व्यंजना शब्द शक्ति, ऑप्शन स अभिधा शब्द शक्ति, ऑप्शन द उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका उत्तर है ऑप्शन स अभिधा शब्द शक्ति। जहां पर वाच्यार्थ या मुख्यार्थ का बोध होता है वहां पर अभिधा शब्द शक्ति होती है।
अगला प्रश्न है छठा, विद्यार्थी स्कूल जा रहे हैं, उपर्युक्त वाक्य में कौन सी शब्द शक्ति है? लक्षणा शब्द शक्ति, व्यंजना शब्द शक्ति, अभिधा शब्द शक्ति या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो ऑप्शन स अभिधा शब्द शक्ति। विद्यार्थी स्कूल जा रहे हैं वाक्य का मुख्य बोध जो है वो प्राप्त हो रहा है, इसलिए यहाँ पर अभिधा शब्द शक्ति है। प्रश्न नंबर सात, भाषा के कितने रूप माने गए हैं? ऑप्शन अ दो, ऑप्शन ब एक, ऑप्शन स तीन और ऑप्शन द चार। तो इसका उत्तर है ऑप्शन अ दो। भाषा के दो रूप माने गए हैं। भाषा के दो रूप हैं, लिखित और मौखिक भाषा। आठवां प्रश्न है, भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे माना गया है? ऑप्शन अ ध्वनि, ऑप्शन ब वर्ण, ऑप्शन स शब्द या ऑप्शन द पद। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण को माना गया है। अगला पतंग है, प्रश्न है नौवां, पतंग कविता किस कवि की रचना है? ऑप्शन अ सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ऑप्शन ब आलोक धनवा, ऑप्शन स हरिवंश राय बच्चन और ऑप्शन द जयशंकर प्रसाद। तो इसका उत्तर है कि पतंग कविता आलोक धनवा की रचना है। दसवां प्रश्न, हालावाद के प्रवर्तक किसे माना गया है? हिंदी काव्य में हालावाद के प्रवर्तक किसे माना गया है? ऑप्शन अ मुंशी प्रेमचंद, ऑप्शन ब महादेवी वर्मा, ऑप्शन स हरिवंश राय बच्चन और ऑप्शन द सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो इसका उत्तर है हरिवंश राय बच्चन। उमर खय्याम की रुबाइयों से प्रेरित होकर के हरिवंश राय बच्चन साहब ने हिंदी काव्य में हालावाद का प्रवर्तन किया था। अगला प्रश्न है आपके लिए ग्यारहवां, जग जीवन का भार लिए फिरता हूँ, उपयुक्त उपयुक्त पंक्ति में जग जीवन का भार से क्या तात्पर्य है? तो ये हरिवंश राय बच्चन साहब की जो कविता है पहली जग जीवन का भार लिए फिरता हूँ, इस पहली कविता में इसका अर्थ है कि जीवन के प्रति अपनी जिम्मेदारियों को कवि ने यहाँ पर जग जीवन का भार कहा है। अगला प्रश्न है आपके लिए बारहवां, पतंग कविता में पतंग उड़ाने के लिए कौन सी ऋतु उपयुक्त मानी गई है? तो कवि ने, कवि आलोक धनवा ने पतंग कविता में पतंग उड़ाने के लिए शरद ऋतु को सबसे उपयुक्त माना है। अगला हमारा प्रश्न है तेरहवां, बात सीधी थी पर टेढ़ी फंस गई, बात किसके चक्कर में टेढ़ी फंस गई? तो इस कविता में कवि ने कहा है कि बात भाषा के चक्कर में टेढ़ी फंस गई, मतलब भाषा के चमत्कृत रूप को दिखाने के लिए, भाषा के अलंकृत रूप को दिखाने के लिए उसमें तोड़ मरोड़ करके जटिल भाषा बना दी जाती है, तो सीधी बात भी भाषा के चक्कर में टेढ़ी हो जाती है। प्रश्न नंबर चौदह, कैमरे में बंद अपाहिज कविता में कवि ने किसे समर्थ शक्तिवान बताया है? इसका उत्तर है कि इस कविता में कवि ने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को समर्थ और शक्तिवान बताया है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया अपने आप को सबसे ज़्यादा समर्थ, सबसे ज़्यादा शक्तिवान मानते हैं।
प्रश्न नंबर पंद्रहवा, विज्ञप्ति किसे कहते हैं, परिभाषा दीजिए। उत्तर है इसका, सरकारी अथवा गैर सरकारी विभाग अपने किसी निर्देश, घोषणा, निर्णय आदि से संबंधित सूचनाओं को जनसाधारण तक पहुंचाने हेतु जो आदेश जारी करते हैं उन्हें विज्ञप्ति कहते हैं। प्रश्न नंबर सोलहवां, अनुप्रास अलंकार की परिभाषा लिखिए। उत्तर है, जहां काव्य में वर्णों की आवृत्ति एक से अधिक बार हो, चाहे उसमें स्वरों की समानता हो या नहीं हो, यानी विषमता हो, वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है। मतलब वर्ण की आवृत्ति हो रही हो, है ना, एक ही वर्ण बार बार आ रहा हो उस पंक्ति में, काव्य में, शब्दों शब्दों में, तो फिर वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है। अगला प्रश्न है कि अलंकार कितने प्रकार के होते हैं। प्रश्न नंबर सत्रह, इसका उत्तर है अलंकारों के मुख्य जो है वो दो भेद हैं, कहीं कहीं पर तीन भेद भी माने गए हैं। तो दो भेद हैं, उसमें पहला है शब्दालंकार और दूसरा है अर्थालंकार। एक तीसरा भेद है जिसे उभयालंकार भी कहते हैं, लेकिन मोटे तौर पर, मुख्य तौर पर अलंकारों के दो भेद माने गए हैं। अठारहवां प्रश्न है, अभिधा शब्द शक्ति की परिभाषा दीजिए। अभिधा शब्द शक्ति का अर्थ होता है कि जो मुख्यार्थ होता है, वाच्यार्थ होता है, यहाँ पर थोड़ी सी मिसप्रिंट हो गई लिखने में, मुख्यार्थ यानी वाच्यार्थ, वाक्य को पढ़ते ही हमें यदि उसका अर्थ समझ में आ जाता है तो उसे हम अभिधा शब्द शक्ति कहते हैं। तो जो मुख्य अर्थ का बोध कराने वाले शब्द शक्ति को अभिधा शब्द शक्ति कहा जाता है। इसमें शब्द का एक ही अर्थ ग्रहण किया जाता है, मुख्य अर्थ जो है वो उसका ग्रहण किया जाता है। उन्नीसवां प्रश्न है, देवनागरी लिपि का विकास भारत की किस प्राचीन लिपि से हुआ है? देवनागरी लिपि का विकास भारत की जो प्राचीन लिपि है ब्राह्मी लिपि, उससे हुआ है। दो दो लिपियां मानी गई हैं, एक होती है ब्राह्मी और दूसरी होती है खरोष्टी। तो देवनागरी का विकास भारत की ब्राह्मी लिपि से हुआ है। और बीसवां प्रश्न है, भाषा की परिभाषा लिखिए। उसका उत्तर है कि व्यक्त वाणी के रूप में जिसकी अभिव्यक्ति की जाती है उसे भाषा कहते हैं। व्यक्त वाणी के रूप में जिसकी अभिव्यक्ति की अभिव्यक्ति की जाती है, हम जिसको बोल करके अभिव्यक्त करते हैं उसे ही भाषा कहते हैं। तो ये थे आपके 20 प्रश्न और उसके उत्तर। और अगले वीडियो में हम एक और नया मॉडल पेपर आपके लिए लेकर के आएंगे। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर करिए हमारे चैनल को और फ्रेंड्स के साथ भी इसे शेयर करिए। Thank you, हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।